क्या सावित्री मैंने सुना है कि मालती की बहु ने अपने सास ससुर को घर से निकाल दिया है अब क्या कहूं आज कल की बहु का कोई भरोसा नहीं है कब क्या कर दें मालती की बहु को देख कर कौन कह सकता था कि वो ऐसी निकलेगी तू सही कहती है, आज कल की बहों को देख मुझे तो बड़ा डल लगता है, कहीं मेरी बहों भी ऐसी निकल गई तो, नहीं नहीं, मैं तो गाउं की सीधी साधी लड़की से अपने बेटे की शादी करवाऊंगी इस तरह एक दिन गायतरी अपने बेटे की शादी गाउं में रहने वाली मीना नाम की लड़की से करवा देती है ये लीजी माजी, आपके लिए गर्मा गरम नाश्ता और चाय अरे वा बहू, सच कह रही हूँ, जब से तू इस घर में आई है, मुझे तो बड़ा आराम है तेरे जैसी बहू तो किस्मत वालों को मिलती है का माजी, अब इतन भी तारिफ मत कर रही है ना धीरे धीरे मीना गायतरी की चहती बन जाती है और मीना भी गायतरी को कभी शिकायत का मौका नहीं देती थी फिर एक दिन ये ले बहू, आज मैं बाजार से तेरे लिए साड़ी लाई हूँ साड़ी देखते ही मीना का मूँ लटक जाता है का माजी, ये भी कोई साड़ी है ना, मुझे तो बिलकुल पसंद नहीं आई अरे लाना ही था तो कोई अच्छी महंगे वाली साड़ी ले आती मेरे लिए आप तो ये सस्ती साड़ी उठा लाई मुझे नहीं ना चाहिए आपकी ये साड़ी आप ही पहन ये इसे अरे ये क्या बहू तु तो आजकल कुछ ज्यादा ही नकरे दिखा रही है मैं इतने प्यार से तेरे लिए साड़ी लेकर आई हूँ और तू है कि उल्टा मुझे ही दो बाते सुना रही है अरे माजी आप अपने लिए तो बड़ी ड़ी जाएंदार और महेंगे महेंगे साड़ियां खरीती है और मेरे लिए ये सस्ती साड़ी ले आई आप समझती है कि मैं गाउं से आई हूँ इसलिए मुझे कुछ नहीं पता हा अरे कुछ नहीं तुझे शहर की हवा लग गई है बहू इस तरह दोनों साज बहू में रोज किसी न किसी बात पर लड़ायां शुरू हो जाती थी एक दिन गायतरी अपने कुछ सहलियों को अपने घर चाहे पर बुलाती है अरे बहू मेरी सहलियों के लिए बढ़िया चाहे नाश्ता तो बना दे अरे मा जी अभी न मेरे पास बिल्कुल भी समय नहीं है मुझे बीयोटी पारलर जाना है चाहे नाश्ता आप ही बना लीजी हाँ तू कब से बीयोटी पारलर जाने लगी है शहर आये दो दिन नहीं हुए और देखू महारानी के नकरे शुरू हो गए बस भी करिये मा जी आप से बहस करने के लिए मेरे पास बिल्कुल टैम नहीं है आपका का है आप समझती है कि मैं गाउं से आई हूँ तो मुझे कुछ नहीं आता और आप जो रोज रोज मुझसे महमान नवाजी करवाती रहती है नौकरानी की तरह मीना के कमरे में जाते ही अरे ये क्या गाय golden थी तो तो अपनी बहु की बड़ी तारिफ कर रही थी लेकिन ये तो तुझे कुछ समझती ही नहीं भई मुझे तो लग रहा था कि तेरे बहु गाउं की है तो सीधी साधी होगी लेकिन इसने तो शहरी बहू को भी मात कर दिया अपनी सहलियों के सामने अपनी बेज़ज़ती होते देख गायतरी आग बबूला हो जाती है अरे क्या शहर और क्या गाओ मेरी तो किस्मत ही फूटी थी जो मैं इसे बहू बना के ले आई भगवान जाने आगे और क्या क्या करेगी अब तो मुझे कुछ ठीक नहीं लगता तू जरा संभल के रहना कहीं मालती की तरह तेरा भी हाल बेहाल ना हो जाए अच्छा अब हम चलते हैं अपनी सहली की बाते सुनकर गायतरी थोड़ी घबरा जाती है अरे ये सुशिला क्या बोलकर चली गई कहीं इसकी बात सच ना निकल जाए दूसरी तरफ मीना सारी बाते सुन लेती है अगले दिन से गायतरी अपनी बहु से कोई काम करवाने से पहले दस बार सोचती थी ज्यादर तर काम वो खुद ही कर लेती थी अचानक अपनी सास में आई इस बदलाओ को देख मीना लाईए न माजी मैं कर देती हूँ ना काम एक बात पूछू माजी आज कल ना आप बड़ी चुप चुप सी रहती है और अब मुझसे जगरना तो दूर मुझसे खुलके बात तक नहीं करती आप कुछ नहीं बभू ऐसी मीना अपनी सास की मनशा भाब जाती है और मुस्कुराते हुए कहती है अरे माजी चिंता मत करिये मैं आपको घर से नहीं ना निकालने वाली ये डर आप अपने मन से निकाल दीजिए अरे छोटे मोटे जगणे तो हर घर में होते रहते हैं चाहे कुछ भी हो जाए आप मेरी सासू माँ हो मैं तो जिन्दगी भर आपकी सेवा करूंगी माजी अपनी बहु की बाते सुन गायत्री को एक प्रकार का संतोश होता है और उसकी सारी चिन्ताएं दूर हो जाती है गायत्री अपनी बहु को गले लगा लेती है मुझे माफ कर दे बहु मैं तुझे गलत समझ बैठी थी कोई बात नहीं माजी ये ना घर घर की कहानी है हाँ